नीलेश जुड़ चुके हैं, MD है kotak amc के। नीलेश भाई बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। नीलेश भाई, कम से कम मेरे को ज़्यादा नहीं तो 10 या 15 बार का एक्सपीरियंस हो चुका है आपसे हर कुछ मैक्रो इवेंट्स पे बातचीत करने का, क्योंकि मैं 15 साल से इंडस्ट्री में हूँ और आप तो खैर मेरे से भी ज़्यादा से हैं आप, तो मेरे को बड़ा एक्सपीरियंस हुआ आपसे पूछने का। तो मैं एक चीज़ तो आज बोल सकता हूँ, आप इस बजट को ठीक तो बोलेंगे, बट उस ठीक के अंदर क्या-क्या ज़्यादा ठीक था थोड़ा वो स्पेसिफिक होकर मेरे को बताइएगा, और ये भी बताइएगा चूक कहाँ रह गई, कुछ ना कुछ तो होगा ना ऐसा जो छोटा सा चूक रह गई होगी। सर नमस्ते।
सो, इस बजट में जो सबसे अच्छी बात है वो फिस्कल कंसोलिडेशन की है।
हम्म।
दुनिया के देश खर्चा करके आगे बढ़ रहे हैं, हम प्रूडेंस अपना के आगे बढ़ रहे हैं। नॉट ओनली 5.8% से फिस्कल डेफिसिट 4.9% पे लाई गई है, बट आने वाले समय काल में भारत का टू जीडीपी रेशियो नीचे आता रहेगा, उसकी कमिटमेंट भी दी गई है। दूसरा, जब आप पैसा खर्च रहे हैं, अगर निवेश पे लगाए तो वो बेहतर होता है। इस बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट 9.5 लाख करोड़ से 11.11 लाख करोड़ के लिए प्रावधान किया गया है। निवेश भी अच्छी बात है। तीसरा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक बड़ी समस्या थी भारत के लिए। इस बजट में कई प्रावधान किए गए हैं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए। एजुकेशन के ऊपर ध्यान है, स्किलिंग के ऊपर ध्यान है, अप्रेंटिसशिप के ऊपर ध्यान है। ये सारी चीजें मिला के अगर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में रिजल्ट होती है तो अपने आप ग्रोथ को बढ़ावा मिलेगा। तो इस बजट ने एक ट्रिनिटी ऑफ इम्पॉसिबिलिटी अचीव की है। फिस्कल प्रूडेंस जो भविष्य में रेटिंग अपग्रेड कर सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश जो ग्रोथ को मल्टीप्लायर इफेक्ट दे पाएगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो consumption at the bottom end of pyramid को सपोर्ट करेगा और अपनी ग्रोथ को सस्टेन करेगा। इस बजट में चूक कहां पे रह गई? वेल, एक चीज जो मेरे ध्यान में आती है, जब फॉरेनर भारत की डेरिवेटिव्स मार्केट में ट्रेड करते हैं तो वो कैपिटल गेन बनता है। जब local trader capital derivatives market में ट्रेड करता है तो वो बिजनेस इनकम बनता है। Foreigners double taxation avoidance agreement के जरिए आएगा तो उसे कोई टैक्स नहीं लगेगा। लोकल को मैक्स जो एप्लीकेबल स्लैब है उस हिसाब से टैक्स लगेगा। मेरे हिसाब से हमें लोकल और ग्लोबल दोनों प्लेयर्स के बीच में एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनाना चाहिए। जो जितना कमाए उतना टैक्स भरे।
नमस्कार नीलेश जी, मैं सृष्टि बात कर रही हूँ। ये जो अनाउंसमेंट्स आई हैं लॉन्ग टर्म और short term capital gain tax को लेकर, अब देखिए पूरा आ, जो रेगुलेटर्स भी थे वो भी ये बता रहे थे कई समय से कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स का पार्टिसिपेशन है इसको थोड़ा सा थमना चाहिए, इसको कंट्रोल में लाना चाहिए। क्या जो ये बदलाव हुए हैं आज, आपको लगता है कि ये इतने आ, ये सही कदम है उस दिशा में, और क्या ये जो कदम उठाए गए हैं वो फिलहाल अप्रोप्रिएट है? क्या इससे रिटेल का पार्टिसिपेशन थोड़ा कंट्रोल होगा? और साथ ही नीलेश जी, आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि मार्केट पार्टिसिपेंट्स इसको कैसा लेंगे?
सो, जाहिर है कि मार्केट पार्टिसिपेंट्स को अगर टैक्स ज्यादा भरना पड़े तो अच्छा तो नहीं लगेगा, बट मेरे हिसाब से फिस्कल प्रूडेंस अपना के हमारी वैल्यूएशन के ऊपर जो सपोर्ट मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा, वो इस टैक्स कलेक्शन के सामने कहीं ज्यादा इनकम निवेशक के लिए पैदा करेगा। और आप देख सकती है कैसे बॉटम से मार्केट काफी हद तक ऊपर आ चुका है। सेकंड चीज, retail speculator nine out of ten SEBI के रिसर्च के अनुसार नुकसान करते हैं। तो सबसे पहले उन्हें एजुकेट करना जरूरी है कि भाई ये गेम, ये एक कला है और उसमें माहिर होना बहुत जरूरी है, आप वैसे ही ट्रेड मत करिए। दूसरा, निवेश करके पैसा बनाना आसान है, ट्रेडिंग करके पैसा बनाना मुश्किल है। तो हमारी सहूलियत उस तरफ होनी चाहिए कि लोग निवेशक बने, स्पेक्यूलेटर नहीं बने। एंड तीसरा जो मैंने पहले बताया, ग्लोबल ट्रेडर और लोकल ट्रेडर के बीच में लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए। मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है कि एफ एन ओ ट्रेडर कोई वैल्यू ऐड नहीं करते। हमारी मार्केट में लिक्विडिटी काफी अच्छी है, एंट्री और एग्जिट की सहूलियत है, उस वजह से भारत का रिस्क प्रीमियम भी कम हुआ है और उसका हम बेनिफिशियल इम्पैक्ट हमारी वैल्यूएशन में दिख रहा है। मेरे हिसाब से लोग बजट के फंडामेंटल्स पे ज्यादा फोकस करेंगे और जो प्रपोजल आई है उसको you know मद्देनजर रखते हुए आगे अपनी रणनीति थोड़ी बदलाव करेंगे।
नीलेश भाई बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. अच्छा लगा आपसे आज बातचीत करके, मज़ा आया और उम्मीद करते हैं जल्दी आपसे वापस मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया सर। अच्छा सर, पचास पॉइंट की गिरावट है, ये गिरावट करीब करीब साढ़े तीन सौ से चार सौ पॉइंट तक चली गई थी, डिप आया हमने चौबीस हज़ार तक का, और ये जो बीच में आप गैप देख पा रहे हैं, लेकिन उसके बाद रिकवरी भी उतनी फास्ट आई है। चंदन जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. जरा रीडिंग बताइए आपके मार्केट्स पे कैसे करना है मार्केट में ट्रेड। एक और चीज़, जुलाई वाली सीरीज हो जाएगी पच्चीस तारीख को एक्सपायरी, बैंक निफ्टी हुई इकतीस तारीख वाले को एक्सपायरी। मान लो किसी को फ्यूचर पर ट्रेड लेना भी है तो अगली सीरीज में लेना आप तो।
जी धन्यवाद। मेरे हिसाब से बजट ओवरऑल देखें तो अच्छा ही रहा है। आ, कुछ हिकअप रहे हैं बट ओवरऑल सेंटीमेंट वाइज देखें तो नीचे के लेवल से बाजार में रिकवरी है। मैं यहाँ पे सीधा डेटा पे बात करता हूँ। सबसे पहले तो वॉलेट इंडेक्स है वो पंद्रह परसेंट गिरा है, तो वॉलेट इंडेक्स गिरा है तो वो तो क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि बाई ऑन डिक्लाइन कंटिन्यू और बुल्स का डोमिनेंस बाजार में जारी है। दूसरा, बाजार में साइकोलॉजिकल लेवल तोड़े नहीं है। मेरा ऐसा मानना है तेईस सात सौ पचास चौबीस हज़ार एक बहुत बड़ा सपोर्ट है। जब तक ये लेवल नहीं तोड़ता तब तक शॉर्ट टर्म बाजार का ट्रेंड रिवर्सल नहीं होगा। जब तक ये लेवल इंटेक्ट है शायद बाजार पच्चीस हज़ार तक के लेवल को छूने का वापस अटेम्प्ट करेगा। अब हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी पिछले कुछ दिनों से इंडेक्स अंडर परफॉर्म कर रहा है, बट उसमें भी आप देखोगे तो इक्यावन दो सौ पचास, इक्यावन पाँच सौ के मल्टीपल सपोर्ट है। तो बैंक निफ्टी कंपेरेटिवली थोड़ा सा एक केप्ट अपसाइड लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे लग रहा है पीएसयू परफॉर्म करेंगे बट हेवीवेट्स यहाँ पे जो प्राइवेट बैंक है वो थोड़े से पोज दिखाते हुए नजर आएंगे। तो अब हम ट्रेडिंग की बात करें तो आपको बैंक निफ्टी में ट्रेड लेना है तो बिल्कुल अगले में लेना पड़ेगा, और निफ्टी में ट्रेड करना है तो आपको इस वीकली एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे हैं। मेरा ऐसा मानना है कि यहाँ पे अब ऑप्शंस के प्रीमियम कम ही है क्योंकि विक्स ऑलरेडी पंद्रह परसेंट गिर चुका है, तो आप फ्यूचर में ट्रेड नहीं करके ऑप्शन के स्प्रेड बना सकते हो। यदि आपको निफ्टी में ट्रेड लेना है तो स्पॉट के हिसाब से कोई भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट का डिक्लाइन आए तो चौबीस हज़ार के सपोर्ट से पच्चीस हज़ार तक के दाव लगाने चाहिए। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में आपको इक्यावन हज़ार के सपोर्ट से बावन हज़ार आठ सौ तक के मुंह खेलने पड़ेंगे। तो बैंक निफ्टी में आप देखोगे अपसाइड केप्ड है, बट निफ्टी में पॉजिटिव बायस है। बट मेरा ऐसा मानना है कि सेलेक्टिव सेक्टर निफ्टी और बैंक निफ्टी से और भी अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं।
ठीक है, उस सेक्टर के बारे में हम चर्चा कुल मिला के बजट का आज का दिन थोड़ा शांति से निकल रहा है, जो हम सुबह बात भी कर रहे थे कि ये नॉन इवेंट की तरह निकल जाएगा। दूसरा पॉइंट है सनी जी, बस पहले तो शुक्रिया आपने वेट किया उसके लिए, ठीक है ना, और चंदन सर आपका भी शुक्रिया, थोड़ा वेट कर रहे हैं। आ, सनी जी मैं आपसे बस आना चाहता हूँ, मैंने बजट की बहुत सारी चीज़ें पता है, समझ ली हैं, अभी बहुत सारे गेस्ट से बातचीत हुई है। दो ऐसे पॉइंट्स जो आपको लग रहा है बहुत नोटिसेबल है और वो असर, उसका असर मार्केट पे आएगा, दो ऐसे पॉइंट्स, वो नेगेटिव भी हो सकते हैं पॉजिटिव भी हो सकते हैं।
अगेन आई थिंक जो एक मोस्ट नोटिसेबल पॉइंट है, आई थिंक सबने वो डिस्कस भी किया है कि जो फिस्कल डेफिसिट का जो टारगेट है कहीं ना कहीं घटाया गया है और जो बोरोइंग है, जो इंटरिम बजट की जो बोरोइंग के जो नंबर थे उससे भी थोड़े आंकड़े कम आए हैं।
यस,
अगर आप ग्रॉस बोरोइंग की बात करते हैं तो चौदह लाख करोड़ की बोरोइंग का एस्टिमेट था, सॉरी चौदह पॉइंट वन लाख करोड़ का था, उसके सामने चौदह लाख करोड़ का नंबर बोला है और नेट में इलेवन पॉइंट सेवन फाइव के सामने eleven point six three lakh crore. तो आई थिंक ओवरऑल जो बॉन्ड यील्ड है मुझे लगता है कि ऑलरेडी सॉफ्टन हो चुकी थी और कम ही रहेगी।
हम्म
इसका बेनिफिट सीधे सीधे बैंकिंग सेक्टर को आते हुए दिखेगा और uh, मुझे लगता है कि अल्टीमेटली यहाँ से अब जब कल बजट uh, का जो इवेंट है पास हो जाएगा तो उसके बाद जो बैंकिंग सेक्टर है उसमें कहीं ना कहीं एक लीड लेते हुए देखेंगे हम मार्केट के लिहाज से।
हम्म हम्म
And second important point definitely capital gain को लेकर के हैं। बट अगेन हमें एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि जो कैपिटल गेन जो है uh, ये इवेंट पिछले दो सालों से कहीं ना कहीं मार्केट को एक्सपेक्टेड था कि कुछ ना कुछ टिंकरिंग होगा।
एंड, uh, इसमें एक चीज़ हमें समझनी होगी, जो डिफरेंस था लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म का, पहले पाँच परसेंट था, वो बढ़ा करके साढ़े सात परसेंट कर दिया गया है।
हाँ, ये बात है।
अर्लियर फॉर टेन पॉइंट टेन और पंद्रह था, साढ़े बारह और बीस हो गया है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करने का एक कहीं ना कहीं एक, एक अच्छा तरीका है। But at the same time ये करने के चक्कर में मुझे लगता है कि जो रियल इस्टेट है, हालांकि मैंने फाइन प्रिंट देखा नहीं है, जो मैं सुन रहा हूँ कि रियल इस्टेट में जो इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिलता था लॉन्ग टर्म को लेकर के, उसे हटा दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो I think to some extent real estate investment on a long term basis will become somewhat unattractive, uh, uh, on a long term horizon. तो ये दो, uh, की एस्पेक्ट है जो मुझे लगता है कि बजट को, uh, में देखने लायक रहेंगे।
हम्म। नहीं, बिल्कुल आपने सारी बात अच्छी बताई और काफ़ी फाइन ट्यून करके बताया। चंदन।